जय हिंद मेरे प्यारे सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों चौदह दिसंबर का सबसे पहला इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने रहा। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने किस देश की ओ टी टी प्लेटफॉर्म को हाल ही में बैन कर दिया है? Which country's O T T platform has been banned by the Ministry of Information and Broadcasting? तो दोस्तों पाकिस्तान, देखिए पाकिस्तान देश की जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म है भारत ने बैन किया है। अब क्या कारण है कि भारत ने इस ओ टी टी प्लेटफॉर्म को बैन किया है? दोस्तों ये भारत विरोधी सामग्री दिखा रहा है, यानी भारत के अगेंस्ट बहुत सारा जो कंटेंट है वो यहाँ पर पाया गया, इस वजह से इसे बैन किया गया है। अब इस ओ टी टी प्लेटफॉर्म का नाम आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो इसका नाम है विडली टीवी। क्या नाम है इसका? विडली टीवी। और चार सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी ब्लॉक किया है। दोस्तों सारी वजह मैं आपको बता रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए I T नियम, कौन सा नियम? I T नियम दो हज़ार इक्कीस के तहत आपातकालीन शक्तियों का उपयोग करते हुए भारत के सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने हाल ही में पाकिस्तान की ओ टी टी प्लेटफॉर्म विडली टीवी की वेबसाइट, चार सोशल मीडिया एप्लीकेशन, दो मोबाइल एप्लीकेशन, चार सोशल मीडिया अकाउंट और एक स्मार्ट टीवी ऐप को ब्लॉक किया है। हाल ही में विडली टीवी में एक वेब सीरीज रिलीज हुई, इसका नाम है सेवका the confessions. तो सेवका the confessions हाल ही में जारी की गई, जिसमें भारत के खिलाफ बहुत सारी बातें कही गई हैं और इस वेब सीरीज के माध्यम से भारत की राष्ट्र की सुरक्षा, भारत की जो इंटीग्रिटी है, सॉवरेनिटी है, अखंडता है और विदेशी राज्यों के साथ जो भारत के संबंध हैं, इन सब का प्रभाव पड़ने वाला था इस वेब सीरीज की वजह से। इसलिए दोस्तों इस ओ टी टी प्लेटफॉर्म को बैन किया गया है। अब देखिए भारत के केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है, तो इनका नाम है अनुराग सिंह ठाकुर। अनुराग सिंह ठाकुर भारत के प्रेजेंट में स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी हैं, भारत के खेल मंत्री भी हैं। दोस्तों आप सभी देख रहे हैं daily current affairs और मैं हूं आप सभी का raja gupta. चौदह दिसंबर दो हज़ार बाईस के current affairs को मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, जो कि भारत के सब एग्जाम्स के लिए जरूरी है। देखिए फ्रेंड्स, इस current affairs में सबसे आखिरी में आपको हर एक विषय का स्पेशल स्टैटिक जी के भी मिलता है। इसके अलावा daily current affairs का टेस्ट होता है। यूट्यूब में सबसे पहली बार सबसे कम समय में हम आपको current affairs देते हैं। यह है current affairs की ब्रह्मास्त्र क्लास। दोस्तों किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए काम करना शुरू कर दो, उसके लिए हिम्मत अपने आप ही आ जाएगी। बिल्कुल सही बात है।
आप कभी सोचना, अगर आपको बहुत परेशानी हो रही हो कि उस काम को मैं करूं या ना करूं, तो आप बहुत बार सोचते हो, लेकिन अगर आप उस काम की शुरुआत कर दो तो धीरे धीरे आप आगे बढ़ ही जाते हो। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जो हैं हमारे, ए पी जे अब्दुल कलाम जी ने कहा था और ये बात बोली थी, अगर आपको धुंध दिख रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आगे का रास्ता क्या होगा, तो बस आप एक एक कदम बढ़ाते चलिए, धुंध भी छट जाएगी, आपको मंजिल भी मिल जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देख, देखते हैं। Kathmandu international mountain film festival का हाल ही में बीसवां एडिशन किस देश में आयोजित हुआ है? In which country twentieth edition of the Kathmandu International Mountain Film Festival held? तो ये माउंटेन फिल्म फेस्टिवल नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, यहां पर आयोजित किया गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपसे पूछा जा सकता है इंटरनेशनल माउंटेन फिल्म फेस्टिवल कहां पर होता है? नेपाल में ये होता है, काठमांडू में हुआ है। ठीक है, हर साल आठ से बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस पे यह महोत्सव आयोजित किया जाता है। अभी आठ से बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस में आयोजित किया गया। देखिए यहां पर देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, सिद्धांत सिरीन द्वारा डायरेक्ट की गई और बनाई गई हिंदी फिल्म है आईना। ये Kathmandu international mountain film festival के ट्वेंटियथ एडिशन में दिखाई गई है, तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारी देशों की फिल्में, कोरियाई film, Nepali film, Italian film, रूसी और फ्रेंच फिल्म, इन सभी भाषा की फिल्में यहाँ पर प्रस्तुत की गई हैं। दोस्तों इस साल फिल्म इस फेस्ट की जो थीम है ये है सस्टेनेबल समिट्स। अभी हाल ही में भारत का एक अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ है, गोवा में आयोजित हुआ है और ये बीस नवंबर से लेके अट्ठाईस नवंबर तक चला। ये इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, हाल ही में भारत में इसका आयोजन किया गया है। दोस्तों यहाँ पर तेरह दिसंबर के टॉप पर हमारे पास हैं, तेरह दिसंबर का result daily current affairs quiz का। सबसे पहले टॉपर राज वाल्मीकि हैं, बहुत दिनों से ये टॉप पे हैं, सबसे पहली पोजीशन इन्हीं की रहती है। सेकंड थर्ड फोर्थ बदलती रहती है। सेकंड कुलदीप गणेशीपुर है, third Mohammad Adil, fourth engineer M K Gupta, fifth Dheeraj. तो कॉन्ग्रेचुलेशन दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत बधाई। और जो पीछे रह गए हैं तो आपको डेली मौका मिलता है टेस्ट देने का, कहां पर, तो ये सारा जो टेस्ट होता है मेरे प्यारे साथियों क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन पर होता है। आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करके क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कहते हैं sir daily current affairs P D F free नहीं है, तो मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं, बिल्कुल फ्री है।
वीडियो भी फ्री है, पीडीएफ भी फ्री है, क्विज भी फ्री है। बहुत सारे छात्र कमेंट करके बता दीजिए कि पूरी तरीके से फ्री है। यहाँ पे daily current affairs का सेक्शन जो है ये मेरा सेक्शन है, मैंने इसे पूरे तरीके से आपके लिए मुफ्त में रखा है। चलिए, बारह दिसंबर को ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस जारी किया गया, तो किस सदन में पारित किया गया? दोस्तों ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या प्रावधान है मैं आपको समझाता हूं। तो दोस्तों हाल ही में राज्यसभा में यह पारित कर दिया गया है, इसके पहले लोकसभा में भी पारित किया जा चुका है। देखिए दोस्तों, कोई भी बिल कब पास होता है, या तो लोकसभा में पेश हो या तो राज्यसभा में पेश हो, फिर जब दोनों सदन में पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति का सिग्नेचर लगता है। हमारे पार्लियामेंट में हमारा जो हमारा जो पार्लियामेंट है इसके तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और फिर राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट। ये तीन प्रमुख अंग हैं, ठीक है, पार्लियामेंट के, ठीक है, हमारी संसद के तीन अंग है, याद रखिएगा। तो लोकसभा जो है लोअर हाउस कहलाता है, राज्यसभा अपर हाउस कहलाता है। तो ऊर्जा संरक्षण संशोधन विधेयक में क्या क्या बातें हैं उसको आप थोड़ा समझिए। तो इस विधेयक, जैसे ही विधेयक पारित किया जाएगा तो हर एक राज्य के लिए जरूरी होगा कि वो ग्रीन हाइड्रोजन पर ध्यान दे, वो ग्रीन अमोनिया पर ध्यान दे, वो बायोमास और इथेनॉल, बहुत सारे जो गैर जीवाश्म स्रोत के उपयोग हैं उसको अनिवार्य करने की बात इस विधेयक में कही गई है। दोस्तों हमारा लक्ष्य है दो हज़ार सत्तर तक कार्बन न्यूट्रल होना। हमें अभी से कदम उठाने पड़ेंगे तभी हम अपने टारगेट को अचीव कर पाएंगे। दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में कॉप छब्बीस जो स्कॉटलैंड ग्लासगो में सम्मेलन हुआ, तो भारत ने इस पर अपनी प्रतिबद्धता बताई है कि हम ये सारे टारगेट को पूरा करेंगे। तो उसी को लेकर के हमारे भारत में कानून बनाया जा रहा है। तो बारह दिसंबर को राज्यसभा की मंजूरी के साथ ये विधेयक पारित कर दिया गया है। लोकसभा में पहले से ही पारित किया जा चुका है। और ये विधेयक दो हज़ार एक के ऊर्जा संरक्षण अधिनियम, अब देखिए क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि ऊर्जा संरक्षण अधिनियम कब पास हुआ था, तो दो हज़ार एक में हुआ था। अब इसमें संशोधन किया जा रहा है, अमेंड किया जा रहा है, ठीक है, इसका अमेंडमेंट हो रहा है दो हज़ार बाईस में। इससे क्या होगा, भारत में जो ऊर्जा की दक्षता है, इफिशिएंसी है और जो संरक्षण है उसको लेकर के बिल लाया गया है। अब देखिए ऊर्जा की बात आ रही है तो भारत के जो ऊर्जा मंत्री हैं, भारत के जो रिन्यूएबल मिनिस्टर हैं, उनका नाम क्या है, तो इनका नाम है आर के सिंह, यानी राजकुमार सिंह।
ठीक है, चलिए, अरब निर्मित चंद्र अंतरिक्ष यान का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण हाल ही में किस देश ने किया है? चलिए, अच्छा क्वेश्चन है। तो अरब निर्मित चंद्र अंतरिक्ष यान का जो सफलतापूर्वक प्रक्षेपण हाल ही में यू ए ई ने किया है। किसने किया है? यू ए ई ने किया है। ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने किया है। और ग्यारह दिसंबर को SpaceX Falcon nine rocket urban निर्मित अंतरिक्ष यान को अंतरिक्ष में ले जाया गया है। और दोस्तों ये कहां से लॉन्च किया गया है? यू एस ए से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, यू एस ए के Cape Canaveral Space Force Station से इसे लॉन्च किया गया है। और कहां पे पहुंचाया जा रहा है? चंद्रमा में पहुंचाया जा रहा है। दोस्तों अब आप ध्यान रखिएगा, इसका नाम क्या है, रोवर का नाम क्या है? तो इसका नाम है रशीद रोवर। तो रशीद रोवर जो है संयुक्त अरब अमीरात में दुबई के मोहम्मद बिन राशिद अंतरिक्ष केंद्र में बनाया गया है। अगर इसकी सफल लैंडिंग होती है तो जो हकूटू आर रशीद है, चंद्रमा पर नियंत्रित लैंडिंग करने वाला पहला कमर्शियल अंतरिक्ष यान भी बन जाएगा। दोस्तों इस रोवर का वजन केवल दस किलोग्राम है और लगभग दस दिनों तक ये सतह पर काम करेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की बात आ रही है, तो यहाँ पर देखिए एशिया में आता है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, और यहाँ पर है यू ए ई, ये है ओमान, और इधर है सऊदी अरब। यू ए ई की राजधानी क्या है? Abu Dhabi. इसकी कैपिटल क्या है? अबू धाबी कैपिटल है। क्लियर। और यहाँ पे जो मुद्रा है वो है अमीरात दिरहम। राष्ट्रपति कौन है? Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Clear. आगे बढ़ू, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, पी डी एफ आपको एप्लीकेशन में मिल जाती है। चलिए, हाल ही में श्री अरबिंदो की डेढ़ सौवीं जयंती पर कार्यक्रम आयोजित किया गया, कहां पर? तो श्री अरबिंदो जी की डेढ़ सौ जयंती पर कार्यक्रम पुदुचेरी पर आयोजित किया गया। कहां पर? पुदुचेरी पर। तेरह दिसंबर दो हज़ार बाईस को हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से यह कार्यक्रम किया गया। ठीक है, और आजादी के अमृत महोत्सव के तहत कंबन कलई संगम जो कि पुडुचेरी में है, यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है। और दोस्तों श्री अरबिंदो जी के सम्मान में एक स्मारक सिक्का और डाक टिकट भी जारी किया गया है। याद रखिएगा, प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में श्री अरबिंदो जी की कौन सी जयंती मनाई गई। अब देखिए अरबिंदो जी के बारे में आपको मैं बता दूं, मैं हर चीज में डीप में जाने की कोशिश करता हूं।
जो करंट पूछता है उसी से रिलेटेड स्टैटिक पूछता है। क्लियर? अब अरबिंदो जी के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि इनका संबंध किस राज्य से है, कहाँ पे इनका जन्म हुआ। तो देखिए इनका जन्म कलकत्ता में हुआ है, इनका संबंध पश्चिम बंगाल से है और पंद्रह अगस्त अठारह सौ बहत्तर में इनका जन्म हुआ है। ये भारत के राष्ट्रवादी, क्रांतिकारी, कवि, योगी और दार्शनिक थे। मात्र सात वर्ष की आयु में शिक्षा के लिए ये इंग्लैंड ले जाए गए और अठारह सौ तिरानवे में भारत लौटने पर ये राज्य सेवा अधिकारी बन गए। ठीक है, चलिए आज की नॉलेज की फैक्ट्री में आज हम डिस्कस करेंगे वर्तमान में कौन क्या। क्लियर? तो भारत के पचासवें सी जे आई कौन है? D Y Chandrachud. Bharat के मुख्य चुनाव आयुक्त पच्चीसवें नंबर के राजीव कुमार हैं। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी हैं। ओ बी सी आयोग के अध्यक्ष हंसराज अहिर हैं। हाल ही में दिल्ली पुलिस के कमिश्नर बनाए गए संजय अरोड़ा। एन सी बी के प्रमुख है एस एन प्रधान। एन डी आर एफ के प्रमुख हैं अतुल करवाल। सी बी आई के विशेष निदेशक है प्रवीण सिन्हा और national intelligence academy national intelligence जो है एकेडमी में बोल रहा हूं, एन आई ए के महानिदेशक दिनकर गुप्ता हैं। ठीक है, तो नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी के महानिदेशक दिनकर गुप्ता हैं। ये भी एक नंबर आपका यहां से पक्का होता है। ठीक है, डेली मैं आप लोगों को नई नई वैरायटी लाता रहता हूं। कल आपने राजदूत पढ़े थे, आज हमने वर्तमान में कौन क्या को डिस्कस किया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। G twenty development working group की चार दिवसीय बैठक कहां पर शुरू हुई है? तो G twenty development working group की चार दिवसीय बैठक मुंबई में शुरू हुई है। कहां पर? मुंबई में। दोस्तों मैंने आपको current affairs में पढ़ाया था कि जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है दो हज़ार तेईस में जी ट्वेंटी भारत में हो रहा है, दो हज़ार बीस में इंडोनेशिया में हुआ है। क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, ध्यान से सुनते जाइए, इसलिए हर एक पॉइंट इससे रिलेटेड जो भी आता है उसे हम लेकर के डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों तेरह दिसंबर को मुंबई में G twenty development working group की बैठक हुई। तेरह से लेकर सोलह दिसंबर तक ये चलेगी। इसमें जी ट्वेंटी के मेंबर और जो इनवाइटेड कंट्रीज हैं इसमें शामिल होंगे। दोस्तों जी ट्वेंटी की बात कर लेते हैं, काफी न्यूज में है। जी ट्वेंटी की स्थापना आप याद रखना उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई। इसका कोई हेडक्वार्टर नहीं होता है। जैसे आपने देखा होगा हर एक ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर होता है, तो इसका कोई मुख्यालय नहीं होता है। क्लियर?
ठीक है। और दोस्तों उन्नीस देश और यूरोपीय संघ को मिलाकर यहाँ पर टोटल मेंबर्स हैं। और ये सदस्य देश आप देख पा रहे हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, ये पूरे बीस कंट्रीज हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, तो आपको याद रहेगा इन सभी कंट्रीज के नाम। कभी कभार पूछ लेता है कि कौन सा देश इसमें शामिल है, कौन सा देश शामिल नहीं है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ूं मैं, चलिए। नवंबर में शिकायत निवारण सूचकांक में पहला स्थान किसे हासिल हुआ है? तो शिकायत निवारण सूचकांक यानी कि ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स में सबसे पहला स्थान है U I D A I का। ठीक है, किसका है? U I D A I का। हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने नवंबर दो हज़ार बाईस के लिए प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग के द्वारा प्रकाशित रैंकिंग में सबसे पहला स्थान हासिल किया है। दोस्तों ये वही जो U I D A I की बात करें तो ये आधार, जो आपके आधार कार्ड से रिलेटेड, आधार से रिलेटेड सारे मैटर्स को यही हैंडल करते हैं। दोस्तों लगातार चौथे महीने ये रैंकिंग में पहले स्थान पर बने हुए हैं। यहां पर देखिए U I D A I के द्वारा एक नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग चैटबॉट लॉन्च किया, इसका नाम है आधार मित्र, और इसने बहुत सारे प्रॉब्लम्स को आसानी से सॉल्व किया है। आप आधार मित्र से अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषा में बात कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर U I D A I जो है, आधार है, हर व्यक्ति से जुड़ा हुआ है, इसलिए जरूरी है कि आपको नॉलेज हो। वो करंट अफेयर से नॉलेज हो रही ना कि आप अपनी प्रॉब्लम को आधार मित्र से भी सॉल्व कर सकते हो। आप पढ़े लिखे हैं, आपको कोई प्रॉब्लम होती है, आप हिंदी में लिखिए, आपको आधार मित्र आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, क्योंकि आधार तो हर व्यक्ति से जुड़ा हुआ है, अंग्रेजी हिंदी दोनों भाषा में उपलब्ध है। देखिए U I D A I का फुल फॉर्म याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे ये पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने यहां पे रखा है Unique Identification Authority of India. और भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण आधार अधिनियम दो हज़ार सोलह के प्रावधानों के तहत यह एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, वैधानिक प्राधिकरण। अब आपको मैं बता दूं कि जो आपका आधार कार्ड होता है उसमें टोटल कितने अंक होते हैं, ये भी एग्जाम में कभी पूछा जा सकता है। तो बारह अंक होते हैं, बारह डिजिट होते हैं, दस मोबाइल मोबाइल नंबर में दस होते हैं, दो और ऐड कर लीजिए तो बारह डिजिट होते हैं। है छोटी सी बात लेकिन शायद बहुत सारे लोगों को ना पता हो। चलिए, हुरून ग्लोबल पाँच सौ सूची दो हज़ार बाईस में भारत के स्थान पर पहुंच गया है।
What is the rank of India in Hurun Global List two thousand twenty two? तो फ्रेंड्स भारत इसमें पांचवें स्थान पर पहुंच गया। किस स्थान पर पहुंच गया है? पांचवें स्थान पर। सबसे पहला स्थान अमेरिका का है। भारत की जो कंपनियां हैं बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं, तो बीस भारतीय कंपनियां, ये सारी कंपनियां पाँच सौ सबसे मूल्यवान कंपनियों में इन्होंने स्थान बनाया है। इस वजह से भारत की रैंक भी ऊपर गई है। भारत पहले नाइन्थ प्लेस पर था, फिफ्थ प्लेस पर पहुंच गया है। अमेरिका जो है सबसे टॉप पर है और चीन की पैंतीस कंपनियां के साथ चीन की पैंतीस कंपनियां मूल्यवान कंपनियां दूसरे स्थान पर है और जापान तीसरे स्थान पर है। भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज है और इसके बाद टी सी एस आती है, टाटा कंसल्टेंसी कंसल्टेंसी सर्विसेज आती है। ठीक है, याद रखिएगा आप। हाल ही में मनु भाकर ने national shooting championship, most important question, आजकल ऐसे प्रश्न बहुत पूछे जा रहे हैं, तो मनु भाकर का पहले संबंध याद रखना। मनु भाकर का संबंध शूटिंग से है, ठीक है। तो ये गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है। मनु भाकर ने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में। कौन सी कैटेगरी में? दस मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। और देखिए इन्होंने राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप के सिक्सटी फिफ्थ एडिशन में हरियाणा का प्रतिनिधित्व किया है। अभी ये जो प्रतियोगिता है इसमें जो राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप चल रही है, महिलाओं की पच्चीस मीटर स्पर्धा में कुल चार स्वर्ण पदक जीते हैं। अब दोस्तों शूटिंग से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट शब्द आपको याद रखना है, एग्जाम में ऐसे भी पूछे जाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है रेंज किस गेम से रिलेटेड है, bull, bunker, bore, air gun, double trap, off hand trap, free pistol, ये सारे जो टर्म्स हैं शूटिंग से रिलेटेड हैं। आज का आखिरी प्रश्न है, महाकवि सुब्रमण्यम भारथियार की मूर्ति कहां पर इनॉग्रेट की गई, कहां पर इसका इनॉग्रेशन किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा बनारस में, बनारस में इनकी मूर्ति का अनावरण किया गया है और वर्चुअली किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? ये है महाकवि सुब्रमण्यम भरथियार। फ्रेंड्स तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर, इनका नाम है एम के स्टालिन। इन्होंने महाकवि सुब्रमण्यम भरथियार की एक सौ इकतालीस जयंती पर इनकी प्रतिमा का अनावरण किया है। देखिए सुब्रमण्यम भरथियार की बात करें तो इनका संबंध तमिलनाडु राज्य से है। अभी हाल ही में बनारस में काशी और तमिल संगम चल रहा है, अभी मैंने आपको बताया था कुछ दिन current affairs में मैंने पहले ही पढ़ाया है। और इसी आयोजन में ही महाकवि सुब्रमण्यम भरथियार का प्रतिमा का अनावरण किया गया है।
तो देखिए सुब्रमण्यम भरतियार की बात कर रहे थे तो ये कवि हैं, समाज सुधारक थे और स्वतंत्रता सेनानी थे। इनका जन्म ग्यारह दिसंबर अठारह सौ बयासी में कहां पर हुआ? तमिलनाडु में हुआ। यहां से current affairs हमारा हो जाता है दस इंपॉर्टेंट current affairs खत्म। अब आपकी रसमलाई आ जाती है। पीएम मोदी जी ने एमपी के किस नेशनल पार्क में आठ चीतों को रिलीज किया है? तो यह है कूनो नेशनल पार्क, नमीबिया से लाया गया था। यही प्रश्न एसएससी में पूछा गया है। फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनियर्स लिस्ट में दुनिया के सबसे दूसरे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? गौतम अडानी। पहले स्थान पर एलन मस्क बने हुए हैं। किस राज्य में पुनीत राजकुमार के जन्म दिवस को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाएगा? तो कर्नाटक राज्य में। तेलंगाना मुक्ति दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो तेलंगाना मुक्ति दिवस सत्रह सितंबर को मनाया जाता है। किस राज्य में भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया? तो कहां पर किया गया? आंध्र प्रदेश में। चलिए फ्रेंड्स, अब आपके दस प्रश्नों का टेस्ट हो रहा है, रेडी हो जाइए। कमेंट बॉक्स पर देखते हैं कि कौन सबसे पहला स्थान अर्जित करता है। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर हैं। अश्वनी वैष्णव भारत के रेल मंत्री हैं और Jyotiraditya Scindia civil aviation minister हैं, नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। बुसान अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव किस देश में मनाया जाता है? दक्षिण कोरिया में मनाया जाता है। भारत का अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया गया था? गोवा में किया गया था। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? राजकुमार सिंह है। कौन है? राजकुमार सिंह है। शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान किस देश के राष्ट्रपति हैं? यू ए ई के। श्री अरबिंदो जी का जन्म कहां पर हुआ था? कोलकाता में इनका जन्म हुआ था। ओबीसी आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इनका नाम है हंसराज अहिर। भारत के जी ट्वेंटी शेरपा कौन है? तो भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत है। पहले ये ये सी ई ओ थे, नीति आयोग के पहले सी ई ओ थे, अब प्रेजेंट में सी ई ओ परमेश्वरन अय्यर बन गए हैं। जी ट्वेंटी की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ निन्यानवे में। मनु भाकर का संबंध किस खेल से है? शूटिंग से है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे दूं, फिर स्टैटिक जीके के पिटारे पे चलता हूं। बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेस हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन पर हैं, जैसे polity, world geography, history, Indian geography, reasoning. आप Raja Gupta crazy GK trick R G C G T code use करके आप इन सभी कोर्सेज का फायदा उठा सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा क्योंकि आप मेरी डेली क्लास देखते हैं। इसके अलावा दोस्तों चलिए तेरह दिसंबर के current affairs का रिवीजन कर लेते हैं। गुजरात के लगातार दूसरी बार चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स भूपेंद्र पटेल जी। गोवा के मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा गया है? मनोहर पर्रिकर जी के नाम पर, ठीक है। I C C player of the month November दो हज़ार बाईस किसे प्राप्त हुआ है? जॉस बटलर, इंग्लैंड के कप्तान। कहाँ के कप्तान है? इंग्लैंड के। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? दीपांकर दत्ता जी ने शपथ ली है। जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो भारत का पहला राज्य जिसने जलवायु परिवर्तन मिशन लॉन्च किया तमिलनाडु। यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह दिसंबर को। आई you C N red list में किन हिमालयी औषधि पौधों को शामिल किया गया है? सभी को। बरसापारा क्रिकेट स्टेडियम किस राज्य में है जहां दस जनवरी को पहला वनडे मैच खेला जाएगा? असम राज्य में है। किस देश ने महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला नोट बैंक छापा है? अमेरिका ने। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कार्ड बनाने में सबसे पहला स्थान किसका है? तो यह है जम्मू एंड कश्मीर। आज का सवाल, श्री अरबिंदो जी की डेढ़ सौवीं जयंती कार्यक्रम कहां पर आयोजित की गई? आपको कमेंट बॉक्स पर बताना है। आज के स्टैटिक जीके का पिटारा खुल गया, नदियों के किनारे बसे नगर को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? कानपुर, पटना, बनारस, दिल्ली। दिल्ली यमुना के किनारे है, ना कि गंगा के। कौन सा नगर गोमती नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो गोमती नदी के किनारे इसमें से देखिए, देख लीजिए आप, चित्रकूट, लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर, चित्रकूट नहीं है। गंगा नदी पर कौन सी प्रांतीय राजधानी है? तो गंगा नदी पर कौन सी कैपिटल है? तो गंगा नदी पर पटना है। गंगा, यमुना और एक अदृश्य सरस्वती, इनका संगम होता है। तो इन इन तीनों का संगम कहाँ पर होता है? तो ये होता है इलाहाबाद में, जिसे हम बोलते हैं प्रयागराज। अब नया नाम हो गया प्रयागराज। गोवा राज्य की कैपिटल पणजी किस नदी के किनारे पर स्थित है? मांडवी नदी किनारे। आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो आगरा जो है यमुना नदी के किनारे पर है।
कौन सा शहर गोदावरी नदी के किनारे स्थित नहीं है? गोदावरी नदी के किनारे कौन सा शहर नहीं है? नासिक, राजमुंदरी, नांदेड़, खम्माम नहीं है। जम्मू कश्मीर की कैपिटल श्रीनगर किस नदी के तट पर है? तो ये है झेलम। सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तापी। उज्जैन किस नदी के किनारे पर स्थित है? उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे पर है। जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है। नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक जो है आपसे पूछा जा रहा है किस नदी के तट पर है? गोदावरी। जौनपुर किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा, सरयू, गोमती, रिहंद, गोमती। कौन सा नगर किसी नदी के तट पर नहीं बसा? सूरत, कटक, भोपाल, मैसूर, भोपाल। गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर कानपुर है। कौन सा है? कानपुर। तो कैसा लगा मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे शेर और शेरनियों, स्टैटिक जीके का पिटारा? तो छात्र वीरों, मेहनत करते रहो, डटे रहो, जब तक तोड़ना नहीं तब तक छोड़ना नहीं, ऐसे थोड़ी चले जाएंगे दोस्तों। मरना तो है ही एक दिन, आज नहीं तो कल, तो कुछ करके जाते हैं ना। क्यों सोचते हो, क्यों डरते हो, क्यों घबराना, जो होगा देखा जाएगा। कल की फिक्र मत करो, आज मेहनत करो, कल क्या होगा कोई नहीं जानता है। इसलिए खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। और फ्रेंड्स टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स तो मिलते रहते हैं। एमपी पटवारी कोर्स लॉन्च किया है आप लोगों के लिए, तो Raja Gupta crazy G K trick R G C G T code use कर लेना, तो वहां पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इवन रूट एप्लीकेशन पर भी बहुत सारे कोर्सेस हैं, वहां भी Raja Gupta crazy G K trick code use कर लेना, you will get maximum discount from this. आप हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर important reels, important current affairs मिलता है, और टेलीग्राम पर, फेसबुक पर, सभी जगह। तो साथियों, अब चलने का समय हो गया है। इस परिवार को ऊंचाइयों तक ले जाने की जिम्मेदारी केवल राजा की नहीं है, केवल क्रेजी जी के ट्रिक की नहीं है, आप सभी की भी है, क्योंकि आप भी उसी परिवार के सदस्य हैं। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो ज़रूर शेयर कीजिए अपने दोस्तों को। चलिए फ्रेंड्स, कल फिर मिलेंगे इसी जोश, इसी ऊर्जा के साथ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।